नमस्कार, Prime debate में आपका स्वागत है। हम संगत टीवी के यूके और यूरोप के दर्शकों का भी स्वागत करते हैं। पूर्व प्रधानमंत्री Rajiv गांधी की हत्या के दोषी मुरुगन और नलिनी की बेटी हरिथरा मुरुगन ने राहुल गांधी से अपने माता पिता को माफ करने की गुहार लगाई है। हरिथरा ने कहा है कि वो राहुल का दर्द समझ सकती है, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि उनके माता पिता काफ़ी भुगत चुके हैं और अब वो माफ़ी के हकदार हैं। उधर सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु सरकार के उस फैसले पर रोक लगा दी है जिसमें Rajiv गांधी के हत्यारों को रिहा करने की बात की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु सरकार के उस फैसले पर रोक लगा दी है जिसमें Rajiv गांधी के हत्यारों को रिहा करने की बात की गई थी। केंद्र सरकार की याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा कि जब तक मामले में अगला फैसला नहीं आता तब तक राज्य सरकार के फैसले पर रोक लगी रहेगी। गौरतलब है कि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला उन 3 दोषियों पर है जिनकी फांसी की सजा कम करते हुए उम्र कैद में तब्दील की गई थी। मंगलवार को ही सुप्रीम कोर्ट ने हत्यारों की मौत की सजा को उम्र कैद में तब्दील किया था, जिसके बाद बुधवार को तमिलनाडु सरकार ने दोषियों को रिहा करने का फैसला लिया था। इस पर राहुल गांधी ने नाराजगी जताते हुए कहा था कि जब देश में प्रधानमंत्री के हत्यारे छोड़े जाएंगे तो आम आदमी को इंसाफ कैसे मिलेगा। तमिलनाडु सरकार के फैसले पर प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भी बयान जारी करते हुए कहा है कि राज्य सरकार द्वारा लिया गया ये फैसला सही नहीं है और दोषियों की रिहाई का फैसला कानून के खिलाफ है। Rajiv गांधी की हत्या देश की आत्मा पर हमला था।
हम चाहेंगे कि नरेंद्र मोदी भी इस पे बोले, क्योंकि वो तो हमेशा आतंक के खिलाफ हैं, रहते हैं। हालांकि मैं समझता हूं कि इसके बारे में, बाकी आतंकियों के बारे में कई साल से उनकी चुप्पी रही, लेकिन आज ऐसा मौका उनको भी मिल रहा है कि वो भी अपनी बात जनता के सामने रखें कि कितने संजीदा हैं और कितने सीरियस हैं वो ये आतंक के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए। हम अपेक्षा करते हैं कि नरेंद्र मोदी जी कुछ ना कुछ ज़रूर कहेंगे। शायद जो पिछली मीटिंग उनकी हुई है तमिलनाडु में, कई बार ऐसा भी लगता है कि बहन के खिलाफ कुछ बोलना नहीं चाहिए।
ये शुरू से राजनीति में चल रहा है, लग रहा है, क्योंकि आप कई कई साल पहले तो आपने डिले करा अपनी उसकी पिटिशंस लेके, तभी तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको कम्यूट किया लाइफ पे, कहा कि इतना डिले हुई है तमिलनाडु गवर्नमेंट में, लेकिन उधर तमिलनाडु गवर्नमेंट थी, इधर स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट भी तो है। अगर मैटर पेंडिंग है तो आप दोनों ने मिलके मैटर को इतनी देर पेंडिंग क्यों रखा? सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी और स्टेट गवर्नमेंट ने मैटर इतनी देर पेंडिंग क्यों रखा, जिसकी वजह के से सुप्रीम कोर्ट को ये कदम लेना पड़ा। ये दूसरे केसेस में भी हो रहा है। ये केस तो सारी दुनिया जानती है, और भी बड़े केसेस हैं जहां बहुत मैटर्स पेंडिंग है 10-10 साल से।
कहीं कहीं ना कहीं ऑफिस में पेंडिंग है, चाहे होम मिनिस्ट्री ऑफिस में है, चाहे राष्ट्रपति भवन में है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट में है, ये पेंडिंग मामले हैं। तो जब किसी को होती है तो वो पॉलिटिकल इशू बना देते हैं, पॉलिटिकल इशू से उससे राजनीति जोड़ देते हैं, उसे वोट बैंक जोड़ देते हैं। ये कानून, ये रूल ऑफ लॉ थोड़ी है, ये 100% कानून की उल्लंघना है।
तमिलनाडु की सरकार को ये अधिकार नहीं था कि वो ये कहें कि हम रिमिट करते हैं सेंटेंस और अगर 3 दिन में केंद्रीय सरकार फैसला नहीं करेगी तो हम उनको छोड़ देंगे। ये बिल्कुल शायद कानून के खिलाफ थी बात और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने आज स्टे दिया है।
Because election आने के तारीख है, एमपी इलेक्शन आ रहा है ना, उसलिए जयललिता वो सब लोग को छोड़ना है बोलता है, वो सब लोग को नहीं छोड़ना है। Rajiv गांधी नहीं, उसका साथ 14 पुलिस ऑफिसर भी मर गया। वो ऑफिसर के भी क्या देता है बोलो, मरने के बाद कुछ भी देने के नहीं होता है।
कानून के जानकार भी तमिलनाडु सरकार के इस फैसले को गलत बता रहे हैं। अपने आदेश में सुप्रीम कोर्ट ने अब कहा है कि Rajiv गांधी हत्या मामले में 7 दोषियों को रिहा करने के तमिलनाडु सरकार के फैसले में प्रक्रियागत खामियां हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मामले में तमिलनाडु सरकार को नोटिस जारी कर 2 हफ्तों में जवाब मांगा है। मामले में अगली सुनवाई 6 मार्च को होगी। कि इस पूरे मामले पर सियासत हो रही है और क्या ऐसे मुद्दे सियासत से परे हटकर किस तरह से देखे जा सकते हैं, इसी पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मानवाधिकार कार्यकर्ता और वकील नवकिरण सिंह जी, प्रोफेसर मोहम्मद खालिद भी हमारे साथ हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, और साथ ही हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार नरेश कौशल जी भी स्टूडियो में मौजूद हैं। नवकिरण जी, आप मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं, आप किस तरह से देखते हैं इस मामले को? एक तो पहले सालों ये मामले, फांसी की सज़ा के जो मामले हैं वो लंबे खिंच जाते हैं, उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट इसमें दखल देकर उसे उम्र कैद में तब्दील करता है तो अगले ही दिन राज्य सरकार उन्हें रिहा करने की सोचने लगती है।
देखिए, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात जो सामने आ रही है <clears throat> कि ये स्टेटमेंट बार बार दी जा रही है जी कि ये पॉलिटिकल डिसीजंस हैं और पॉलिटिकल एक लड़ाई लड़ी जा रही है। अगर हम इस सारे इंसिडेंट को देखें तो ये Politics का ही नतीजा था। पहले तमिल्स को ट्रेन करना Indian सॉइल पे और फिर उनके ख़िलाफ़ Indian पीस कीपिंग फोर्स को भेजना और उनको मारना, ये सब Politics ही थी और उसे Politics के रॉन्ग डिसीजन के करके Rajiv गांधी की असैसिनेशन हुई। और आज जो हो रहा है, तमिलनाडु ने अपने नंबर बनाने हैं और सेंट्रल सरकार ने अपनी अपोजिशन करनी है, तो ये सब Politics ही है, शुरू से लेके अब आज तक Politics है। लेकिन देखा जाए कि इस फैसले में गैर कानूनी क्या बात है। अब जो कानून कहता है, अगर आप 435 धारा पढ़ो CRPC की, तो उसमें बड़े साफ लफ्ज़ों में लिखा गया है कि state government to act after consultation with the central government. So उन्होंने कहा कि हम इनको रिहा कर देंगे, लेकिन 3 दिनों में सेंट्रल गवर्नमेंट इसका जवाब दे सकती है।
जी।
तो उन्होंने कंसल्टेशन मांगी है, तो इसमें गैर कानूनी कोई बात नहीं है। सेंट्रल
एक जो सवाल उठ रहा है, KTS तुलसी भी कह रहे हैं कि क्योंकि ये मामला सीबीआई के अधीन था और सीबीआई केंद्र सरकार के अधीन आती है, तो ये मामला केंद्र सरकार के।
बिल्कुल 435 में लिखा ही यही गया है कि जिन मामलों में सीबीआई ने इन्वेस्टिगेशन की है, दिल्ली पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट लगाया गया है, उन मामलों में ही कंसल्टेशन होगी और दूसरे मामलों में तो कंसल्टेशन की ज़रूरत ही नहीं है।
ठीक।
अगर ये मामला आईपीसी का होता और ये तमिलनाडु पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया होता तो इसमें जो है ना दिल्ली एस्टेब्लिशमेंट पुलिस का आना था ना सीबीआई का आना।
एक सवाल यहाँ फिर निकलता है ना कि 3 दिन का अल्टीमेटम दिया, तो क्या ये राज्य सरकार केंद्र सरकार को अल्टीमेटम दे सकती है कि आप इसमें फैसला लीजिए, नहीं तो हम फैसला ले लेंगे?
नहीं, ये अल्टीमेटम तो हम ये कंसिडर कर रहे हैं ना, अल्टीमेटम है। बात तो उसने कंसल्टेशन की, उसने कहा 3 दिनों में सेंट्रल गवर्नमेंट जवाब दे। तो किसी ना किसी जगह पे ये ज़रूर है कि उसने जल्दी दिखाई है, लेकिन कंसल्टेशन का मतलब यही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से पूछा गया है,
समय तय समय सीमा में आप जवाब दीजिए।
आप जवाब मांग रहे हैं।
लेकिन अगर यहाँ तो केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट चली गई और सुप्रीम कोर्ट ने फैसले पर रोक लगा दी है, लेकिन अगर केंद्र सरकार जवाब नहीं देता तो फिर क्या सरकार के पास अधिकार होता है, राज्य सरकार के पास?
बिल्कुल कानून यही कहता है कि उसके पास अधिकार है, क्योंकि कंसल्टेशन आपने की है, अगर वो जवाब ना दें और उस पर बैठे रहें और उसका कोई जवाब आगे से ना आए तो अपना वो डिसीजन भी ले सकते थे। तो इसमें कोई गैर कानूनी बात नहीं है, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया वो बिल्कुल ठीक किया है। कंसल्टेशन का मतलब यही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से आप पूछेंगे, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपोज किया है तभी वो सुप्रीम कोर्ट गए हैं। तो फैसला सुप्रीम कोर्ट का ठीक है, अब इंटरप्रिटेशन होगी क्या कानून है क्या नहीं है।
हाँ, मार्च तक इस पर अगली सुनवाई होगी।
हाँ जी।
कौशल साहब, आप किस तरह से देखते हैं इस फैसले को? क्या सियासत की वजह से ये सारा मामला तूल पकड़ रहा है? कि आप जो वोट बैंक की बात कही जा रही है कि अब आगे लोकसभा चुनाव है, जो प्रोटेस्टर्स हैं वो भी यही कह रहे हैं कि इसी वजह से तमिलनाडु सरकार उसको इतनी तेज़ी दिखाई उसने ये फैसला लेने में।
देखिए, मैं इस मामले में सिर्फ एक पर्टिकुलरली इस केस की बात हम ना करें, क्योंकि Politics की बात हमने की है कि ऐसी चीज़ों में राजनीति आ रही है। कोई भी आप पुराना मामला उठा के ले लीजिए, चाहे आप हर मामले में, चाहे वो पार्लियामेंट पे अटैक करने वाला हो, चाहे वो भुल्लर का मामला हो, चाहे वो ये Rajiv गांधी के जो हत्यारे हैं उनका मामला हो, हर बात में हर पार्टी की जो Politics, ड्यूअल Politics, जो डबल स्टैंडर्ड जो हो गए हैं, ये बहुत ही हमारे लोकतांत्रिक प्रणाली के लिए भी घातक हैं। अब आप देखिए पार्लियामेंट में क्या हो रहा है, कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं आंध्रा के बंटवारे का, लेकिन वोट डाल रहे हैं उसी पक्ष में। ये भी कह रहे हैं ये गलत हो रहा है, वो भी हो रहा है, बीजेपी वाले भी ऐसा कर रहे हैं। मेरा कहने का अभिप्राय ये है कि हमें जब हम इतना देश दुनिया के बड़े सबसे बड़े लोकतंत्र की बात करते हैं, हमें अपनी कुछ मॉरल वैल्यूज बनानी चाहिए, कोई नैतिकता होनी चाहिए। अब अमेरिका है, इंग्लैंड है, दूसरे कंट्रीज हैं, उनमें ऐसी जो पैटी Politics इन मामलों पर जो संवेदनशील मामले होते हैं उन पर ऐसा नहीं होता है। मैं एक उदाहरण आपको देना चाहूँगा। जैसे यहाँ पे अमेरिका में अटैक हुआ, इतना बड़ा हमला हुआ, उसके बाद उनका मीडिया जो है एकदम चुप था।
जी।
इसी तरह लंदन में, ये इंग्लैंड में भी जो है ट्रेन का जो है उन पे घातक हमला हुआ, वो उसके बाद भी। लेकिन हमारे क्या होता है, हम बाल की खाल उतारना शुरू कर देते हैं। हमारा मीडिया जो है वो राष्ट्रीय हित में बिल्कुल कम सोचता है कि मीडिया भी, और दूसरा जो है मीडिया, हाँ मैं मीडिया के साथ साथ ज़्यादा मैं बात जो कर रहा हूँ वो राजनीतिज्ञों की बात यह है कि हमें अपना कोई जाब्ते में कुछ ना कुछ हमें इसमें संजीदा, हाँ कौन क्या कर रहा है, और इसमें Politics जो है वो अपनी अपनी पार्टियों का, मैं इसमें बहुत विस्तार से बात नहीं करना चाहता, लेकिन ये जो डिले हुआ, पहले भी जो डिले हुआ है वो पहले तो डीएमके को खुश करने के लिए इसीलिए डिले हुआ क्योंकि पहले वो अब डीएम के साथ नहीं है, यहाँ डीएम के साथ नहीं है, अब हाँ, अब वो ललिता अपना नंबर हाँ वो बना रही है, क्योंकि पहले इनके साथ यूपीए में था वो करुणानिधि, अब करुणानिधि अलग है, पहले करुणानिधि को प्लीज करने के लिए तो लेट किया गया है यहाँ।
मीडिया तो लेकिन रिपोर्ट कर रहा है ना, जो भी सियासी दल कर रहे हैं वो रिपोर्ट कर रहा है, ताकि एक सही संदेश जो है आम जनता को जाए कि कौन क्या कर रहा है। हाँ हाँ, यहाँ भी राजनीति थी, अब रिहाई में भी राजनीति है, पहले लंबे लटकाए जाते हैं उसमें भी सियासत होती है। जी हाँ, इसीलिए पूरे उसमें मामले में सियासत की बात हो रही है।
हाँ जी जी।
प्रोफेसर खालिद, अभी और तमाम मामले लंबित पड़े हैं, लगता नहीं कि अगर ऐसे मामलों में इस तरह से जल्दी से जल्दी राज्य सरकारें फैसले लेंगी तो वहां भी मांग की जाएगी कि आप इन्हें भी रिहा करिए, और भी तमाम मामले हैं जहां फांसी की सजा उम्र कैद में तब्दील की गई है।
देखो, ये एक पंडोरास बॉक्स खोलने वाली बात है। जो फैसला एक दिन आता है, अगले दिन स्टेट गवर्नमेंट जो है वो ऐलान कर देती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को 3 दिन दिए जाते हैं। It's too early. लेकिन मैं इसको एक दूसरे पक्ष से देख रहा हूँ, वो ये है जो इन्होंने बात कही है कि ये है Politics विद इन तमिलनाडु, तमिलनाडु की जो सियासत है और वहाँ पर LTTE को जो सपोर्ट करती रही हैं पॉलिटिकल पार्टीज़, और जैसे DMK हमेशा सपोर्ट करती रही है, और जो है अन्ना DMK जो है अब उसने सोचा कि हमारे पास अब टाइम आ गया है, इलेक्शन आ रहा है और इसको कैश करने की कोशिश की जाए, और उन्होंने इमीडिएटली ऐलान कर दिया कि 3 दिन के अंदर अंदर चाहे आप हमें कुछ कहो चाहे ना कहो हम release कर देंगे, जो कि उनका प्रेरोगेटिव नहीं था। उनको भी इसको पता है कि ये जो इम्पोर्ट है 435 CRPC की, उसमें ये क्लियरली है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर एजेंसीज ने इन्वेस्टिगेट किया हो केस तो सेंट्रल गवर्नमेंट से बिना पूछे वो नहीं कर सकते।
और हमें ये लगता था जब ये फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का और उसके बाद तमिलनाडु गवर्नमेंट ने ये कहा, हमें पता था कि इसके अगेंस्ट अपील रिव्यू पिटीशन होगी और वो रिव्यू पिटीशन हुई है, और उसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट उसको कैसे इंटरप्रेट करती है ये देखने वाली बात है। लेकिन जहाँ तक सवाल है उनको release करने का, इतनी जल्दी दिखाने का, वो Politics के अलावा कुछ नहीं है।
एक तरफ कांग्रेस भी माफ़ी की बात करती है, सोनिया गांधी ने भी Rajiv गांधी की हत्या के दोषी नलिनी की मौत की को सज़ा ना दिए जाने की अपील की थी और उसके बाद उन्होंने ख़त में ये भी लिखा था कि उनके दोनों बच्चे राहुल गांधी और प्रियंका भी चाहते। अब रिहाई पर आप विरोध कर रहे हो, ये विरोधाभास नहीं है?
देखो ऐसा है, नहीं देखो ऐसा है, विरोधाभास है ये एक, ये इमोशनल लेवल पे बात जो आप कर रहे हैं, लेकिन जब लीगली किसी चीज़ को डिसाइड करना होता है तो फिर कानून के मुताबिक होता है, उसमें पर्सनल विम्स and फैंसीज नहीं आते, इमोशंस नहीं काम करते। उन्होंने अपील कर दी कि हाँ भी इनको एग्जीक्यूट ना किया जाए या सज़ा ना दी जाए वगैरह, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट है वो उसको कैसे लेती है, जो ऑलरेडी सज़ा याफ्ता हैं उनको किस तरह से माफ़ किया जा सकता है, ये भी सुप्रीम कोर्ट को देखना पड़ेगा। ये इतना इजी काम नहीं है कि इमोशनल लेवल पर अपील कर दो और किसी को छोड़ दिया जाएगा, वहाँ पर कानून आएगा।
नवकिरण जी, लगता है कि अब और मामलों में अब आवाज़ उठेगी कि अब उनकी भी रिहाई की जाए जो लंबे समय से जेलों में बंद हैं,
देखिए, जब सुप्रीम कोर्ट ने अब 15 लोगों की सज़ाए मौत को लाइफ इम्प्रिजनमेंट में कन्वर्ट किया है, उनका भी केसेस ऐसे डील किए जाएंगे। सो ये जो रेफरेंस गया है सुप्रीम कोर्ट के पास,
देरी का जो आधार बना है,
हाँ, देरी का आधार जो बना, और जो इसके मामले में भी Rajiv गांधी के कातिलों के भी केस में गया है, इसमें भी एक लैंडमार्क जजमेंट आएगी कि अल्टीमेटली किसने डिसीजन लेनी और किसने नहीं लेनी। और सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी इसमें Politics प्ले की है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट कंसल्टेशन तो वो कर ही रहे थे, वो इनकार कर सकती थी।
पिछले 10 सालों से उन्हीं की सरकार है, कांग्रेस की सरकार है।
हाँ, अब भी वो इनकार अपने मुंह से नहीं करना चाहते, वो चाहते हैं अभी जो गोली है वो सुप्रीम कोर्ट के कंधे पे रख के चलाई जाए ताकि उसमें भी Politics हो।
हाँ।
तो उन्होंने भी Politics खेली है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जिस आदमी ने 22 साल अपनी ज़िंदगी के लगा दिए अंदर जेल में, उसको अगर आप रिहा कर भी रहे हो तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी। जब आप उस परिवार से जाके मिलते हो, आपने उनको माफ़ी भी देने के लिए आप एक मॉरली आप कहते हो कि आपको सज़ा मौत नहीं देनी चाहिए, तो ये क्या फ़ैसला हुआ कि सज़ाए मौत आपको देनी नहीं चाहिए, लेकिन आप तिल तिल करके अंदर मरो, ये हम चाहते हैं। तो ये कोई माफ़ी ना हुई।
लेकिन सजाए मौत का प्रावधान तो है ही 302 के तहत। अगर सजाए मौत को अमल में नहीं लाया जाता, फांसी की सजा को अमल में नहीं लाया जाता, तो धारा 302 का क्या मतलब रह जाता है? नवकिरण जी, बात हो रही थी कि धारा फिर 302 का क्या मतलब रह जाता है। एक तो लंबे समय तक मामले खींचते हैं, उसके बाद देरी के आधार पर जब सुप्रीम कोर्ट तमाम लोगों को की फांसी की सजा को उम्र कैद में तब्दील कर देता है। ये भी बार बार उठता है कि फांसी की सजा होनी चाहिए या नहीं चाहिए, वो अलग विषय है।
देखिए, 302 तो धारा हमेशा, वो किसी ने नहीं कहा भी वो गैर कानूनी है। बात तो ये है कि रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में डेथ सेंटेंस दी जाती है, और रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस भी जो है वो जजेस की इंडिविजुअल अप्रोचेज़ हैं। जैसे मैं आगे भी कोट करता होता हूँ कि 1984 किलिंग्स में जो वो कसाई था, क्या नाम था उसका, किशोरी लाल, उसने 7-8 सिखों को अपने उसे टकुए से काट दिया था और उसको डेथ सेंटेंस दी गई।
जी।
लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पास जब गया तो उन्होंने कन्वर्ट कर दी लाइफ इम्प्रिजनमेंट में, ये कह के कि देश का प्रधानमंत्री मरा था और उसके भाव जो उसके इमोशंस रिजन हुए थे और उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट दे दिए, मार दिया था, माफ़ कर दो।
बेशक उसने 8 लोगों को मार दिया, वो माफी।
अब ऐसे ही ग्राहम स्टेन्स के केस में दारा सिंह को माफ़ कर दिया गया, चाहे उसने 3 आदमियों को जलाया था। तो जो कहीं ना कहीं ये जजमेंट्स भी जो हैं इंडिविजुअल जजेस की इंडिविजुअल अप्रोचेज़ हैं और पॉलिटिकल साइज की जाती हैं, मैं कहूँगा कि, और ऐसे हालातों में तभी हम कहते हैं कि डेथ सेंटेंस होनी नहीं चाहिए। आप किसी को डेथ सेंटेंस दे देते हो, किसी को नहीं दे देते हो, और डेथ सेंटेंस देने से क्या क्राइम कम हुआ है ये स्टडी करने की भी ज़रूरत है। किसी एक को सज़ा दे के आप किसी दूसरे को ये कह सकते हो कि आप जुर्म से दूर हो, ऐसा पॉसिबल ना हो सके। स्टडीज़ भी यही कहती हैं। और जिन मुल्कों में सज़ाए मौत नहीं है वहाँ क्राइम रेट बढ़ा नहीं है, तो डेथ सेंटेंस हो क्यों? ये अमानवीय है।
पर नवकिरण जी, ये भी सवाल उठता है ना कि इतने लोगों की आप हत्या कर देते हो, आप बच्चे होते हैं, महिलाएं होती हैं, आप सोचते नहीं हो। अब आप सिर्फ कुछ साल जेल में बिताकर उसके बाद आप आज़ादी से बाहर घूमोगे, यानी कि कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं कि जो आप कर रहे हो उसकी इतनी खतरनाक आपको सज़ा मिल सकती है कि आप फांसी के फंदे तक लटका दिए जा सकते हैं।
नहीं देखिए, वो देखिए, तभी मैं कहता हूँ कि अब प्रेसिडेंट ऑफ India ने कुछ केसेस में ये भी डिसाइड किया है कि डेथ सेंटेंस इसकी ख़त्म, लेकिन आजीवन कारावास होगा। So till his last breath one would remain in custody. मेरे क्लाइंट्स हैं 4 जो अमृतसर जेल में, उनका ऑर्डर प्रेसिडेंट ने यही पास किया कि जब तक उनका आखिरी सांस है वो अंदर रहेंगे।
उस पर भी सवाल उठते हैं कि आप फिर एक सुधार की बात कैसे होती ये जी।
नो, मेरा कहने का मतलब है कि डेथ सेंटेंस जो है वो तो है ही गलत है। जिस देश में अब तक आप लोगों को एक फ्री and फेयर ट्रायल नहीं दे सके, गरीब लोग ही क्यों फांसी पे चढ़ाए जाते हैं, या पॉलिटिकल केसेस में क्यों फांसी होती है? कभी आपने देखा है किसी अमीर को सज़ा मौत मिलते हुए? कभी नहीं मिलती। अमीर आदमी अपना बड़े बड़े वकील करके कैसे वो
ये बड़ा सवाल है कि क्या कानून सबके लिए समान है या नहीं।
है नहीं है, कभी नहीं हो सकेगा।
तो इसीलिए हम कहते हैं अभी सजाए मौत होनी नहीं चाहिए।
इसीलिए आप फांसी की सजा के खिलाफ है। प्रोफेसर खालिद।
देखो, मैं इस चीज़, ये एक अलग इशू है जिस इशू पर बहस हो सकती है कि ये डेटरेंस है या नहीं है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो Rajiv गांधी किलर्स हैं जो इस समय जेल में हैं, अगर इनको release कर दिया जाता है तो उसके ऊपर उसके बाद जो सियासत होगी वो और भी ख़तरनाक होगी। उनको हीरो भी बनाया जा सकता है किसी सेक्शन द्वारा या तमिलनाडु की Politics में। अगर ऐसा होता है उसको हम कैसे रोकेंगे कि हमारे फॉर्मर Prime मिनिस्टर को किल किया और वो बाहर हैं और वो अब एमएलए हैं, अब एमपी हैं, इलेक्शन लड़ रहे हैं,
हाँ, आप रोक नहीं सकते उन्हें, बिल्कुल।
या जो है वो पॉलिटिकली एक्टिव हैं या वहाँ की राजनीति में। ऐसा होने की पूरी संभावना है, क्योंकि इस चीज़ से पता लगता है कि विद इन ए Day अगर उनको वो release कर देते हैं, release करने के बाद उसको इलेक्शन में उनको इस्तेमाल करते हैं, तो ये तो सारा पॉलिटिकल इशू बन जाएगा।
बिल्कुल,
ये जो है इस चीज़ को भी देखने
ये भी बड़ा सवाल है।
एक
तो फिर जो
की ज़रूरत है,
नहीं,
संदेश जाता है वो क्या सही होगा
ये इनकी अप्रीहेंशंस गलत हैं, क्योंकि एक कन्विक्टेड आदमी जो इलेक्शन नहीं लड़ सकता, वो हमेशा,
लेकिन उनका पॉलिटिकल इस्तेमाल हो सकता है।
ये?
हाँ इस्तेमाल हो सकता है लेकिन वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता।
लेकिन अगर राजनीतिक तौर पर अगर उसका इस्तेमाल होता है तो फिर क्या क्या वो एक गलत संदेश नहीं जाता है समाज में?
नहीं, इस्तेमाल तो जेल में अंदर रह के भी किया जा सकता है, अगर किसी ने आइकॉन बनना है या हो ही रहा होगा, लेकिन
वो अभी भी शायद हो ही रहा है, राजनीतिक दल कर ही रहे हैं।
देखो, इसमें मैं ये कहता हूँ कि जयललिता ने एक संदेश जो देना था तमिलनाडु की जनता को वो तो दे दिया, वो तो उन्होंने दे दिया कि हम इनको release करने के हक में हैं, लेकिन अगर वो एक्चुअली बाहर आ जाते हैं तो वो तो हीरो बन जाएंगे इस इलेक्शन में ख़ासतौर पर, क्योंकि इलेक्शन सर पे है।
राजनीति में वो ना आ सकते हैं ना इलेक्शन लड़ सकते हैं। वो दे दिया, ठीक है।
जहां फांसी की सजा होनी थी, देरी के कारण वो उम्र कैद में तब्दील की गई। क्या इस पर भी सोचने की जरूरत है कि फांसी की सजा देने के लिए एक समय सीमा निर्धारित होनी चाहिए?
बिल्कुल होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा है कि एंडलेसली किसी को वेट क्यों करने दिया जाए। या तो आप कोई फैसला लो। अब देखो 3-4 फैसले लगातार हुए हैं, राष्ट्रपति जी ने लिए हैं, फांसी की सजाएं हुई हैं रिसेंट पास्ट में ख़ास तौर पर, हाँ ख़ास तौर पर, और वो भी अगर देखा जाए तो उनके बारे में कितना पॉलिटिकल, कई पॉलिटिकल पार्टीज जो थी उनको बार बार कह रही थी क्यों दिया, क्यों नहीं दी जा रही सज़ा, क्यों नहीं दी जा रही सज़ा।
कसाब को हुई, अफजल गुरु को हुई, बिल्कुल।
लेकिन हम यहाँ पर जब पिक and चूज़ करते हैं ना, जो जब हम अपनी Politics को आगे लाते हैं और रैशनली चीज़ों को नहीं देखते, लीगली चीज़ों को नहीं देखते, तो ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं।
जो बात नवकिरण जी कह रहे थे कि कहीं आप कुछ करते हो और कहीं आपका फैसला कुछ और होता है।
जी
कौशल साहब, आपको भी लगता है कि जो फांसी की सजा के मामले और उनमें जो अदालतें हैं वो भी पिक and चूज सेलेक्ट करती हैं?
नहीं, देखिए, इसमें नवकिरण जी का अपना नज़रिया है कि जजेस हर मामले में अपना अपना अलग अलग।
मोहम्मद खालिद भी यही कह रहे हैं कि होता है ऐसा इन मामलों में।
हाँ, नहीं नहीं, देखिए, नहीं नहीं, इसमें हम बात कर रहे हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज इसको किस तरह से बुना रही।
जी
हमें ज़्यादा जुडिशरी की बजाय हमें बात ये करनी चाहिए कि आज जो एग्जीक्यूटिव है, जो पार्लियामेंट है, इस चीज़ का हल क्या निकाले। जैसे अब
नहीं, जो मामले लंबित पड़े होते हैं वो उन्हीं के पास पड़े होते हैं, गृह मंत्रालय के पास पड़े होते हैं या राष्ट्रपति के पास दया याचिकाएं पड़ी होती है।
हाँ, मैं आपको दोष, मैं उसी पे आ रहा हूँ, मैं उसी पे आ रहा हूँ, मैं उसी पे आ रहा हूँ।
जी जी जी
मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि जुडिशियल पर चर्चा की जगह हम ये जो मामला मौजूदा जो है इसका क्या हल हो, हमें ये सोचना है। मैं दो बातें, जैसे नवकिरण जी ने भी कहा है, इन्होंने खालिद साहब ने भी कहा है कि जो मर्सी पिटीशन है, जैसे कहा कि प्रेसिडेंट कभी कितनी मर्जी देर तक रखता है, क्यों हो उसकी स्वीट will कि आज अगर ये मामला इतना गर्म है, संसद है, विधानसभा है, पॉलिटिशियन है, मीडिया आज इस मामले को उठा रहा है, क्यों नहीं उसकी सीमा तय की जाती कि मर्सी पिटीशन इतने दिन के अंदर डिस्पोज ऑफ किया जाएगा। एक बात। दूसरी बात मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो ट्रायल पीरियड है किसी भी केस का, उसकी भी कोई ना कोई सीमा, जो समय सीमा जो निर्धारित होनी चाहिए।
जी हम्म
ये जो पॉलिटिकल गिमिक्स खेली जा रही हैं, मैं आप वैसे एक उदाहरण के तौर पे आपको बताता हूँ। सतलुज यमुना लिंक नहर है, जैसे Punjab में है, हरियाणा का मामला है।
हम्म
ये देखो, ये मामला 4 साल बिल्कुल नहीं, कोई नहीं बोलता।
जैसे चुनाव आते हैं उस वक्त ये मुद्दे उठ जाते हैं।
जब इलेक्शन का साल आता है उस वक्त Chandigarh का मुद्दा भी उठता है, साथ में SYL, and they both all parties enjoy it.
बिल्कुल। फिर बात आ गई ना कि सियासत होती है,
वो हाँ, वो
सियासत हो,
ऐसे संवेदनशील मामलों में भी सियासत की जाती है।
एंजॉय करते। मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि क्यों नहीं इन मामलों का कोई स्थायी हल निकाला जाता। मैंने दो बातें कही हैं, एक ट्रायल पीरियड किसी न किसी समय सीमा में तय होना चाहिए। नंबर दो, जो मर्सी पिटीशन है उसको डिस्पोज ऑफ करने का प्रेसिडेंट को ये खुली छूट नहीं होनी चाहिए कि वो जब मर्जी फैसला करे। वो तो जैसे नवकिरण जी ने कहा है, जैसे कैबिनेट कहेगी, जैसे जो सत्ता में बैठी सरकार है वो कहेगी। इसीलिए तो ये सारा गेम खराब हुआ है, क्योंकि उन्होंने प्रेसिडेंट को कहा,
यानी कि बात वहीं आ जाती है कि जो सत्ता में सरकारें बैठी है वो इरादा क्या रखती है।
इनका मामला इसीलिए रुका रहा क्योंकि प्रेसिडेंट को उनको ये पसंद नहीं थी बात कि ये कोई फैसला दे दे प्रेसिडेंट।
हम्म
उन्होंने प्रेसिडेंट, ये तो ऑब्वियस है कि प्रेसिडेंट को उन्होंने रोक के रखा।
लेकिन उसमें एनडीए सरकार भी इन्वॉल्व है, यूपीए भी इन्वॉल्व है, क्योंकि
अब
सब
मैं तो कह रहा हूँ,
दोनों जगह पे,
सरकारें
सभी
मैं तो
हाँ दोनों जगह पे,
राजनीतिक दलों पर
SYL के मुद्दे पे यही कहा है।
हाँ हाँ
इस मामले पर सवाल उठते हैं और भुगतना किसे पड़ रहा होता है,
हाँ हाँ, तो जनता को, आम जनता, हाँ
क्योंकि उस मुद्दे पर आम कुछ लोग जो विक्टिम है वो भी जुड़े हुए हैं और जिन्हें फांसी की सजा दी जा रही है वो भी हैं और उनके परिवार वाले भी हैं।
बिल्कुल, ये एक साइकोलॉजिकल क्वेश्चन भी है।
बिल्कुल
जी, ये भी बड़ा मुद्दा है।
सही बात।
बड़ा।
शुक्रिया आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए। हर मुद्दे पर सियासत ना हो बल्कि संवेदनशील मुद्दों पर सरकारें भी सियासत से परे हटकर काम करें, यही उम्मीद कर सकते हैं। नमस्कार।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए।
हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे YouTube पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।